हरिओम, आप लोगों का maya graphics में फिर से स्वागत करते हुए आज क्या है CorelDRAW में एक इमेज को डिस्टॉर्ट आप कैसे कर सकते हैं, यानी आप इमेज को Perspective में कैसे प्लेस कर सकते हैं उसके बारे में बताने जा रहा हूँ। तो उसके लिए क्या है, पहले एक इमेज को इंपोर्ट कर लेता हूँ। इधर एम्प्टी स्पेस पे माउस राइट क्लिक करो, आप राइट क्लिक करके इंपोर्ट बोलता हूँ। अभी देखो इस इमेज को लेता हूँ मैं, यहाँ पे इधर क्लिक किया मैंने, सो ये एक इमेज आ गया। अभी के लिए क्या है, इसका एक सेम साइज का एक रेक्टेंगल लेता हूँ मैं। तो उसके लिए क्या है, रेक्टेंगल टूल लेके यहाँ पे आता हूँ, नोड करके है, यहाँ से यहाँ तक ड्रैग किया मैंने। सो अभी इसको इधर साइड में लेता हूँ। सो अभी इसी रेक्टेंगल को क्या है और एक एक इधर कॉपी कर लेता हूँ। अभी इसको आपको क्या करना है, कन्वर्ट टू कर्व करना है, कंट्रोल क्यू करना है। कंट्रोल क्यू से क्या होता है, कन्वर्ट टू कर्व होता है। अभी शेप टूल लेता हूँ। अभी देखो इन दोनों पॉइंट का जो डिस्टेंस है इसको थोड़ा रिड्यूस करना है मुझे। तो इन दोनों को सेलेक्ट करते हुए अभी मैं क्या करता हूँ, इधर स्ट्रेच और स्केल नोड करके यहाँ पे आता हूँ। इसमें आने के बाद अभी देखो जो सिलेक्शन पॉइंट है, इस पॉइंट को क्या है, शिफ्ट को होल्ड करते हुए इसे अंदर की तरफ लेता हूँ मैं। सो देखो अभी ऐसे डिस्टेंस क्या है इसका रिड्यूस हो रहा है। अभी इधर यहाँ पे छोड़ देता हूँ मैं। अभी इसको क्या है, पिक टूल लेता हूँ, इसको और एक बार आप क्लिक करो तो ये रोटेशन का ये आता है। सो इसको क्या है, कंट्रोल को होल्ड करते हुए इसे रोटेट करता हूँ तो 15 डिग्री ऐसे जंप हो रहा है। और एक बार लेता हूँ तो ये 30 डिग्री हो गया। अभी इसको क्या है, एक बार स्क्यू भी करना है, इसको और एक बार क्लिक करो आप। अभी इस सिलेक्शन पॉइंट को क्या है, कंट्रोल को होल्ड करते हुए इसे ऊपर की तरफ लेता हूँ तो 15 डिग्रीज क्या हुआ है, ऐसे स्क्यू हो गया अभी। सो ये समझ में आ रहा है आपको। अभी देखो इस रेक्टेंगल को सिलेक्ट करता हूँ। अभी देखो मुझे एक फ्रेम करना है। अभी इसका जो लाइन थिकनेस है इसको इंक्रीज करता हूँ। समझो अभी एक 8 पॉइंट थिकनेस लिया है मैंने। अभी इसी लाइन को क्या है, कॉपी पेस्ट करता हूँ। कॉपी पेस्ट किया मैंने। अभी इसका जो थिकनेस है 1 पॉइंट कर लेता हूँ। 1 पॉइंट करने के बाद इसका जो आउटलाइन कलर है इसको येलो कर लेता हूँ। येलो में आके माउस राइट क्लिक करना है, सेट आउटलाइन कलर बोलता हूँ। तो लाइन का कलर क्या है, येलो हो गया अभी। अभी इन दोनों के बीच में मुझे ब्लेंड करना है, यानी नंबर ऑफ स्टेप्स क्रिएट करना है। तो इधर आता हूँ, ये क्या है, शेडो टूल के अंदर क्या है, इधर ब्लेंड करके टूल है, इसमें आता हूँ। अभी इसको यहाँ पे होल्ड करके ऐसे ड्रैग करो आप, जैसे ही दूसरे बॉक्स पे वो स्नैप होता है तभी आपको क्लिक छोड़ देना है। तो देखो अभी ऐसे ये नंबर ऑफ स्टेप आ गया। अभी अभी इसको ये फर्स्ट बॉक्स को सिलेक्ट करता हूँ, शिफ्ट को होल्ड करते हुए इस लास्ट बॉक्स को सिलेक्ट करके दोनों को ई और सी बोलता हूँ, तो ऐसे सेंटर में आ गया। अभी देखो ये क्या है, ब्लेंड टूल सिलेक्टेड है और इसमें क्या है, यहाँ पे क्लिक करना है आपको। क्लिक करके इधर क्या है, स्टेप्स आपको 5 दिखा रहा है। अभी इसको 50 बोल देता हूँ, तो देखो अभी ऐसे स्मूथ हो गया। ये समझ में आ रहा है आपको। अभी इसको क्या है, मुझे आप कौन सा भी कलर आप दे सकते हैं। अभी के लिए इसको क्या एक वाइट देता हूँ। वाइट पे आके माउस राइट क्लिक किया मैंने, सेट आउटलाइन कलर बोलता हूँ तो देखो ऐसा आ गया। अभी क्या है, इन दोनों को सिलेक्ट करता हूँ मैं, इमेज और इस फ्रेम को सिलेक्ट करके ई और सी बोलता हूँ तो देखो अभी ऐसे सेंटर में आ गया। अभी ये दोनों सिलेक्टेड है, इसको मुझे क्या करना है, बिटमैप करना है। तो उसके लिए अभी मैं बिटमैप में आता हूँ, कन्वर्ट टू बिटमैप बोलता हूँ। यहाँ पे क्या है, रेजोल्यूशन 300 रखा है मैंने और इसका जो कलर मोड है इधर सी एम वाई के है। अगर आप चाहे तो इधर क्या है आर जी बी कर सकते हैं। अभी के लिए इसको सी एम वाई के रखा है मैंने। और इधर क्या है एंटीलाइज आपको एक्टिव रखना है, यानी एडजस्ट स्मूथ आ जाएगा। और इधर क्या है ट्रांसपेरेंट बैकग्राउंड रखा है मैंने। अगर आप स्क्यू करने के बाद क्या है वहाँ पे वाइट कलर नहीं आएगा, ट्रांसपेरेंट रहेगा, तो इसको ज़रूर एक्टिव रखना है आपको। सो अभी इसको ओके बोल देता हूँ। तो देखो अभी ये क्या हो गया, अभी बिटमैप हुआ है। अभी देखो इस इमेज को यहाँ पे लेता हूँ। अभी इसको सिलेक्ट रखते हुए, इस इमेज को सिलेक्ट रखते हुए अभी मैं शिफ्ट पेज अप करता हूँ तो ये ऊपर की तरफ आ गया। तो अभी मुझे क्या करना है, इधर ऑब्जेक्ट में आता हूँ। ऑब्जेक्ट में आके आपको क्या करना है, Perspective करके है, इधर आता हूँ। इसमें क्या है ऐड Perspective करके है, इधर क्लिक करता हूँ मैं। सो देखो अभी इस पॉइंट को आपको क्या करना है, होल्ड करके यहाँ पे लाना है। जैसे इधर नोड करके स्नैप होता है तभी आपको क्लिक छोड़ना है। अभी देखो जो ये स्नैप हो रहा है, अभी देखो यहाँ पे लेता हूँ तो ये स्नैप हो रहा है। स्नैप क्यों हो रहा है, व्यू के अंदर हमने क्या रखा है, इधर स्नैप टू ऑब्जेक्ट को एक्टिव रखा है। इसको कभी भी आपको एक्टिव रखना है। तो अभी मैं क्या करता हूँ, इस कॉर्नर पे आता हूँ, यहाँ पे आता हूँ, यहाँ से इस पॉइंट को क्या होल्ड करके यहाँ पे लेके आओ आप। इसी तरह क्या है, इसको यहाँ पे लेता हूँ, इस पॉइंट को क्या है इस नोड पे लाता हूँ। तो देखो अभी ऐसा आ गया। अभी जो पहले इमेज लिया था उसको और एक बार इंपोर्ट करता हूँ। इधर राइट क्लिक करके इंपोर्ट बोलता हूँ। अभी देखो इस इमेज को लिया मैंने, अभी क्लिक करके ड्रैग किया मैंने। सो देखो अभी इस इमेज को क्या है हमने इधर डिस्टॉर्ट किया है। इस तरह क्या है अलग अलग एंगल से आप कर सकते हैं। अगर ये करते वक्त आपको कुछ डाउट्स वगैरह है तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। हमारे साथ जुड़े रहने के लिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप लोगों का धन्यवाद।